हेलो दोस्तों आप देख रहे हैं मेरा वीर चैनल और आज मैं आपको बताऊंगी अचार मिर्च का अचार बनना जो बिल्कुल जटपट से तेयार हो जाएगा ना तो इसमें जञजट है ना इसमें तेल डालना है और आप इसको आप डालेंगे तो शाम को भी खा सकते हैं और बिल्कुली असान सिंपल तरीके से मैं आपको अचार मिनना जटांगे मिर्च का तो पेहले हमें क्या करना है मिर्च को अच्छे से दो लेना है और जो इसके पिछे से जो ये या पूल ऐँदें इनको तोड़ लेना साफ करने के बाद हम इन्हें कूटना इे और यह कूट्ना मोम ज़िस्टे मेंकूर लिजिए या फिर आप मिक्सित में थोड़ा से इसको ग्रैंड़ ले स्कूर मोटा धरधर सा बिफना यह देखी यह मैनने पेस्ट जिना रखा है और पेस्ट मिणने के बाद यह ऐसा हो जाएगा फिर इसको करने के बाद जो उमारा मेंच है हमारे क्या-क्या डालना है सिर्फ सिंपल दो-चार चीजह कि आपको बताउंगी जिस्से हमारा चान अचार बिल्कुल अच्छा और स्वाधिस्ट बनेगा इसमें यह देखिए हर्दी मैंने बिल्कुल ही थोड़ी सी ली है आप आदा चमच के करीब ले सकते हैं जिससे हमारे इसका जो रंग है कलर है इसका अचार का बहुती अच्छा बनके आएगा तो इसमें यह मैंने एक चमच सोप ली है और एक चमच मैंने राई ली है और एक चमच मैंने इसमें नमक लिया है तो इसको हम जब बराबर से ले लेंगे तो हमीं क्या करना है इसको सबको पीसना है और पीसने क के बाद हमें क्या करना है इसको इसमें यह देखिए मैं इसको इसी में मिला दूँगी और हमें कुछ भी नहीं करना है और हमारा अचार बिल्कुल तैयार हो जाएगा यह देखिए हमें कुछ भी नहीं करना है बस इसमें हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें इसमें पानी नहीं डालना और हमारा चार बिल्कुल अच्छे से तैयार हो जाएगा यह मैं इनको अलग से रख देती हूँ फिर आपको मिला के लिखती हूँ तरिये देखिए अच्छे से मिला लेना हमें इसको किल्कुल और यह हमारा चार तैयार हो गया है मिर्च का अध्यूंग बिल्कुल दबद में इसको कि अध्यूद्ट देखिए में बढ़नों ये मेरा म्रीक का ही ढबा और यह शाम तक हमारा रेडी ओजाएगा खाने के लिए आप कर साथ के साथ भीखा सकते हैं ना तो 大गाए तेल ना इसमेने कोई और ज्यादा इंडिगंट अधूर डाले ना हो जाता है तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपको ऐसी टिप्स अच्छी अच्छी देती रहूं थैंक यू बाइबाइब